हेलो दोस्तों, जय हिंद। स्वागत है आप सबके अपने YouTube channel Abhyas live पर। और हम लोग theme based idioms and phrases को पढ़ रहे थे और आज देखते हैं अपने इस तीसरे क्लास के सेशन में। और आज का हमारा सेशन है sea आर ocean, यानी समुद्र से रिलेटेड थीम्स पर आधारित कौन-कौन से idioms हैं। तो चलिए चलते हैं। पहला है एट sea. एट sea का मतलब क्या होता है कि काफ़ी उलझन में होना, यानी इन स्टेट ऑफ कंफ्यूजन या डिलेमा, कंप्लीटली लॉस्ट या बीइंग कंफ्यूज्ड। अब जैसे आप क्या है कि आप जैसे, उम, किसी कंफ्यूजन में हैं और आपको समझ में नहीं आ रहा है कि यार मैं क्या करूं, तो ऐसा लग रहा है कि हर तरफ समुद्र ही समुद्र है, कहीं आने जाने का रास्ता दिख ही नहीं रहा है, मुझे ये नहीं समझ में आ रहा है कि इधर जाऊं या उधर जाऊं, क्या करूं, पढ़ाई करूं कि नौकरी करूं, या एक काम करता हूं सबसे पहले शादी कर लेता हूं, सारी द-, दिक्कत ही ख़त्म हो जाएगी। तो अजीब सी confusion, in state of confusion या डिलेमा, इसको हम बोलते हैं उलझन में होना, एट sea. इसी तरीके से दूसरे वर्ड meaning पे चलते हैं। दूसरा वर्ड meaning है अ sea चेंज। अ sea का मतलब एक सागर, चेंज माने परिवर्तन, यानी आपको जो चेंजिंग करना है वो बहुत बड़ा सागर, इतना बड़ा चेंजिंग कर दिया आपने, अब बिग चेंज हो गया। अक्सर देखते हैं कि लोगों की जब शादी होती है तो कहते हैं बेटा शादी होगा ना तो जितना तुम अभी चिल्ला रहे हो सब के सब बदल जाएगा, एकदम से वक्त बदल गया, जज्बात बदल गया, हालात बदल गया वाला हाल होगा। जैसे देखिए इस मोहतरमा का कितनी खुश हैं और ये साहब देखिए हाथ हिला रहे हैं। But there was a sea change in his personality after he married his wife. जब इसने अपने वाइफ से शादी किया तो इसके व्यवहार में, इसकी पर्सनैलिटी में बहुत बड़ा बदलाव आया, बहुत बड़ा परिवर्तन आया, है ना। अब बेटा खाओ शादी के लड्डू। तो अ sea चेंज यानी बहुत बड़ा परिवर्तन होना। फिर इसी तरीके से एक तीसरा idioms है, क्या है? Between the devil and the deep blue sea, यानी बिटवीन के बीच होना किसके, एक तरफ डेविल और दूसरी तरफ गहरा नीला सागर। तो पता चला कि ये जो लड़की है बेचारी देख रही है कि पीछे जो है वो सागर पड़ा हुआ है और आगे शैतान खड़ा है, समझ में नहीं आ रहा है क्या करें, यानी आगे कुआं है तो पीछे खाई है, in a very difficult situation, है ना, बहुत गंभीर स्थिति में होना, बहुत बुरी स्थिति में फंसे होना। चौथा चलते हैं, a drop or spit in the ocean, यानी a drop in the ocean या a spit in the and spit in the ocean, a spit in the ocean. तो ड्रॉप का मतलब क्या है? बूंद, इन द ocean का मतलब सागर में, यानी आप इतने बड़े सागर में मात्र एक बूंद डाल रहे हैं, बहुत ही छोटी सी मात्रा, a small amount of something, यानी ऊँट के मुंह में जीरा डाल रहे हैं आप। जैसे हमने कहा कि अरे भाई हमको ज़रा एक लाख रुपया दे देना। तो उसने कहा यार ये लो दस रुपया, बस यही है मेरे पास। कह रहे गजब वाले यार, तुम तो ऊँट के मुंह में जीरा डाल रहे हो। A drop in the ocean or spit in the ocean. Next आते हैं एन ocean ऑफ समथिंग। अक्सर बोला जाता है कि कोई जो है ज्ञान का सागर है, तो कोई हो सकता है कि संस्कारों का सागर है, तो हो सकता है कि कोई व्यक्ति जो है संस्कृति का सागर है। तो किसी चीज़ से भरा होना, किसी चीज़ का उसके पास अधिकता होना। अगर उसके पास नॉलेज बहुत ज़्यादा है तो हम कहेंगे भाई वो ज्ञान का सागर है, एन ocean ऑफ नॉलेज। तो एन ocean ऑफ समथिंग, कुछ भी आप समथिंग की जगह लगा सकते हैं। तो एन ocean ऑफ समथिंग का मतलब अ लॉट ऑफ समथिंग, जैसे अ लॉट ऑफ नॉलेज, तो an ocean of knowledge. Next और आखिरी वाले में चलते हैं, बड़ा ही रोचक है ये, और वो है क्या, बॉयल द ocean. बॉयल मतलब भाई उबालना, द ocean मतलब सागर को। अब ये महाराज जो है गर्म पानी केतली में लेकर जा रहे हैं और ये सोच रहे हैं बस मैं सागर में गिराऊंगा और पूरा का पूरा सागर क्या करने लगेगा, बॉयल करने लगेगा। अब मूर्खाधिरास, आपको कौन बताने जाए कि कभी भी सागर को बॉयल नहीं कर पाएंगे आप, असंभव कार्य करने जा रहे हैं, to to do the impossible thing. तो बॉयल द ocean का मतलब to do the impossible thing, यानी असंभव कार्य करना। ठीक है, तो हम लोगों ने छह idioms को देखा जो कि sea पे था। कौन कौन सा? पहला है एट sea, यानी कि आपने सागर देखा और पूरा कंफ्यूज हो गए, आपको समझ में नहीं आ रहा है कि आप क्या करें, तो कंप्लीटली लॉस्ट या बीइंग कंफ्यूज या इन स्टेट ऑफ कंफ्यूजन या डिलेमा, इस तरीके से ऑप्शन मिल सकता है। दूसरा अ sea चेंज, यानी एक बहुत बड़ा परिवर्तन हो जाना। तीसरा between the devil and deep blue sea, यानी गहरे दो परेशानियों के बीच में होना। और a drop or spit in the ocean का मतलब बहुत ही कम मात्रा में, ऊँट के मुंह में जीरा। एंड ocean ऑफ समथिंग का मतलब बहुत कुछ, लॉट ऑफ समथिंग। और बॉयल द ocean का मतलब असंभव कार्य करना, यानी to do the impossible things. इसी तरीके से रोचक idioms & phrases को याद करने के तरीके जानने के लिए और ऐसे idioms के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Abhyas live को। Thank you very much to all of you. जय हिंद।